काले धन के खिलाफ मुहिम में PM Modi को अपनी मां का साथ भी मिला। पीएम की मां हीराबेन भी नोट बदलवाने के लिए बैंक पहुंची। सत्तानवे साल की हीराबेन व्हीलचेयर पर बैठकर परिवार के लोगों के साथ गांधीनगर के ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स की ब्रांच में गई। उन्होंने चार हजार पांच सौ रुपए के नोट जमा किए। पहचान पत्र की कॉपी दिखाने के बाद अंगूठा लगाया और पुराने नोट के बदले नए नोट हासिल किए। नोट बदलवाने के बाद उन्होंने दो हजार का नया नोट भी दिखाया। हीराबेन अपने सबसे छोटे बेटे पंकज मोदी के साथ गांधीनगर में रहती हैं। बॉलीवुड एक्टर नाना पाटेकर ने भारत पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर तैनात बी एस एफ जवानों का हौसला बढ़ाया। नाना पाटेकर ने कहा कि मोर्चे पर तैनात वर्दी वाले जवान हमारे असल हीरो हैं। देश की एकता की रक्षा करने के लिए वे हर दिन संघर्ष करते हैं। इसके अलावा नाना पाटेकर ने कहा कि देश की सबसे बड़ी ताकत बड़े हथियार नहीं बल्कि हमारे ये जवान हैं। कश्मीर में बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के बाद अब दसवीं की परीक्षा भी शुरू हो गई है। पहले दिन हुई परीक्षा में निन्यानवे फीसदी छात्रों ने हिस्सा लिया। हिंसा और विरोध के बावजूद भी छात्र बढ़ चढ़कर परीक्षा में हिस्सा ले रहे हैं। जम्मू के रियासी में जवाहर नवोदय विद्यालय के बच्चों ने स्कूल में पीने का पानी नहीं होने को लेकर प्रदर्शन किया। स्कूली बच्चों ने कटरा रियासी रोड पर जाम लगा दिया। करीब दो घंटे तक ट्रैफिक रुका रहा। बाद में प्रशासन ने किसी तरह से बच्चों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया। बिहार के सिवान में बड़ा हादसा होने से बच गया। यहां एक निजी स्कूल की पिकअप वैन में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई। जिस वक्त यह हादसा हुआ, स्कूल वैन में बच्चे बैठे हुए थे। आनन फानन में बच्चों को बाहर निकाला गया और देखते ही देखते पूरी पिकअप वैन जलने लगी। मुंबई के पास उल्हासनगर में प्रॉपर्टी टैक्स नहीं चुकाने वालों की प्रॉपर्टी सील की जा रही है। करीब छियासी लाख रुपए का प्रॉपर्टी टैक्स नहीं चुकाए जाने पर उल्हासनगर महापालिका ने डॉल्फिन क्लब होटल और लॉन्च की सौ करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी जब्त कर ली। महानगर पालिका की टीम अब तक तीन सौ प्रॉपर्टी जब्त कर चुकी है। महाराष्ट्र के कोला में एक सैलून वाले ने अपने अंदाज में नोटबंदी के फैसले का स्वागत किया। अनंता कोलकार नाम के इस सैलून वाले ने मोदी सरकार के फैसले के समर्थन में अगले दो दिन दोपहर बारह बजे से चार बजे के बीच मुफ्त में बाल काटने और शेविंग करने का ऐलान किया है। पटना में अतिक्रमण हटाने के कारण जमकर हंगामा और मारपीट हुई। दरअसल पुलिस की टीम होटल पाटलिपुत्रा अशोक के सामने अतिक्रमण हटाने पहुंची थी। इस दौरान फुटपाथ पर दुकान लगाने वालों और दुकानदारों में भिड़ंत हो गई। इस दौरान एक व्यक्ति ने फायरिंग कर दी, जिससे बाद में लोग उग्र हो गए और पुलिस पर पत्थर फेंकने लगे। पुलिस ने किसी तरह भीड़ के चंगुल से फायरिंग करने वाले रिटायर्ड व्यक्ति और उसके बेटे को छुड़ाया और गिरफ्तार कर थाने ले गई। शिरडी साई मंदिर को दो हजार रुपए के नए नोट भी चढ़ावे में मिलने लगे हैं। हजार और पांच सौ के नोट बंद हो जाने के बाद शिरडी के साई मंदिर को चढ़ावे में करीब पांच लाख अस्सी हजार रुपए के तीन सौ दो नए नोट मिले हैं। इस दौरान चढ़ावे में कुल एक लाख पचहत्तर हजार रुपए दान पेटी से मिले हैं। पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में वन विभाग की टीम ने तेंदुए का रेस्क्यू किया। ये तेंदुआ टी गार्डन के बीच में बने पानी के टैंकर में गिर गया था। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना वन विभाग को दी, जिसके बाद वन विभाग की टीम ने जाल के सहारे तेंदुए को पानी से बाहर निकाला।